यह वीडियो में हम सिखेंगे basket order क्या होता है और अगर आपको let's say 3-4 strike में एक साथ order punch करना है तो वो कैसे हम punch कर सकते हैं यह वीडियो में हम आपको multiple orders एक साथ कैसे punch करते हैं यह मैं आपको सिखाऊंगा आपको start से पूरा end तक video ध्यान से देखना है तो start करते हैं जैसे कि आपको मेरा screen दिख रहा होगा यह nestrader terminal है nestrader software यह terminal का नाम है यहाँ पर आई यह live market अभी चालू है आप देख सकते हो live market screen है आपको live order भी punch करके दिखाते हो तो आपको समझ में आएगा सबसे पहला option है orders में जाके simultaneous order यह आपको option तब काम आएगा जब आपको 2 strike में trade करना है let's say आपको सब 2 strike में trade करना है spread orders करना है तब आपको यह बहुत काम आएगा for example let's say मैं इस पर click करता हूँ मैंने click किया उसके उपर simultaneous order के उपर तो ऐसा window पुला अब let's say for example मुझे यह let's say मुझे sell करना है NACF window यहाँ पर NACF window select करूँगा और यहाँ पर option index let's say bank of the let's say मुझे 17,800 का call sell करना है और साथ में मुझे MS4 यहाँ पर select करना है option index और let's say मुझे 17,200 का put shot करना है अब यहाँ पर product type MIS और intraday या normal आप दोनों कर सकते हूँ अगर आप normal करोगा तो carry power हो जाएगा MIS करोगा तो intraday हो जाएगा यहाँ पर आप order type देख सकते हूँ मुझे order price market order पर place करना है तो मैं यहाँ पर market order करोगा तो यह market order पर place होगे रहेगा मेरा window set होगया आप देख सकते हूँ sell nfo option index bank of t call 17,800 का 1 lot यहाँ पर 20 लिखा मतलब 1 lot sell nfo option index bank of t put 17,200 sell 1 lot यानि मैं 1 lot call sell कर रहा हूँ और 1 lot मैं put sell कर रहा हूँ ठीक है market order है normal है यहाँ पर by default account client name save है already यहाँ पर मैंने place किया अब यहाँ पर ध्याद से आपको देखना है जैसे मैं place कर रहा हूँ यह देखो नीचे order complete आ गया यह देखो यहाँ पर order complete आ गया है और अब मैं यहाँ पर अगर जाके देखूँगा F11 दबाके तो यह देखो मुझे यह position दिख रहा है ठीक है एक lot मेरे short हो गए अब let's say मुझे यह square off करना है तो मुझे just set यह select करना है यहाँ पर रीचे एक button दिया हुआ square off all यह देखो square off दिया हुआ यहाँ पर square off करना है square off करोगे तो यह square off हो गया correct तो यह देखो यह दोनों trade मेरे square off होगे मैंने get position पे click किया अभी यह नहीं दिखा रहा है तो दोनों trade मेरे square off होगे ऐसी आप simultaneous order punch कर सकते हूँ यह मैंने आपको दो strike में बताया है कि दो strike में आप एक साथ order कैसे punch कर सकते हो let's say आपको 4 strike में trade करना है एक साथ order punch करना है तो यहाँ पर आपको orders पे click करना है basket orders पे जाना है और नॉर्मल बास्केट पर क्लिक कर रहा है, यह मैंने सेलेक किया, तो ऐसा वंडू को लेगा, यहां पर भी आप और टाइप, लेट से मार्केट सेलेक करो, और जिस मैं आपको सिंपल एक और पंच करके दिखा रहा हूँ, सेलिंग, अप्शन इंडेक्स मैंने आपके सेलेक क किया, 17,800 का कॉल मुझे सेल करना है, एक लॉट, यहां पर NFO सेलेक किया है, नॉर्मल सेलेक किया है, अब नॉर्मल और MIS कुछ भी सेलेक कर सकती हूँ, और टाइप मैंने मार्केट रखा है, ऑप्शन इंडेक्स मैंने 17,800 का कॉल, यहां पर मैं एंटर प्रेस करूँगा, तो देखो, ओडर नीचे आ गया, अब लेट से मुझे 17,900 का कॉल भी सेल करना है, एंटर प्रेस किया मैंने, लेट से मुझे 17,200 का पुट शॉट करना है, तो यहां पर मैंने पुट सेलेक किया, 17,200 सेलेक किया, एंटर, देखो, नीचे ट्रेस एड होते जा रहे है, मैंने यहां पर 17,100 का पुट सेलेकме किया, इंटर, तो मेरे चारों ट्रेट्स आयट हो गया, आपको देख रहा है, तरहे है, यही मार्केट प्रेस पे ओरर मैंने इसलेक्ट किया हुआ है, चारोंट प्रेस सेलेक्टेड है, मुझे सिर्फ हहां पर क्या करना है, बलेस करना है, जै तो यह देखो, 4 order मेरे punch हो गए, net position दिखा रहा है, open, 4 order मेरे short हो गए, ठीक है, 1-1 lot, अब मुझे square off करना है, let's see, तो वापस यह 4 को select करना है, और square off all button दबाना है, करे, square off all आप दबाओगे, yes पूछेगा, आप yes कर दो, square off हो जाएगा, ठीक है, तो ऐसे आप basket order options यूज कर सकते हो, अगर आप let's say 3-4 strike में एक साथ trading करते हो, या multiple orders आप select करते हो, इसको आप stocks के लिए भी उज़ कर सकते हो, let's say आपको Tata Steel, Tata Motor, TCS Infosures, यह सब stock AK Cloud एक साथ buy करना है, तो आप ऐसे दिख buy कर सकते हो, यह basket order काफी जाधा काम आता है, जब आपको 3-4 stock में एक साथ trading करना है, या 3-4 strikes में एक साथ trading करना है, तब यह आपको बहुत अच्छे से काम आएगा, और अगर आपको spreads order करना है, तो यह simultaneous order, यह काफी अच्छा option है, यह options available है, nestrader terminal में, यह nestrader terminal है, जो brokers provide करते हैं, let's say आपको य terminal नहीं है, let us assume, तो आपको यह YouTube चानल पर जाना है, यह मेरा चानल है, Manish Sharma YouTube चानल का नाम है, आप किसी भी वडियो में जाओ आप, यहाँ पर click करो, for example, किसी भी वडियो में, तो यहाँ पर आपको एक link देखेगा, नीचे description में, description में आपको देख रहा होगा, यह link, a nice blue online account with this link and get option, selling at 10x margin, यह link पर आपको click करना है, यह link पर आपको click करना है, तो यह link पर आपको click करोगा, तो यहाँ पर आजाएगा, ऐसा screen आजाएगा, ऐसा screen आजाएगा, उसके बाद आपको नाम, email, state, mobile number यह submit करके, proceed करना है, online process है, तो पांच मेंड में आपका process हो जाएग और within 24 hours आपका account भी open हो जाएगा, उसके बाद आपको क्या करना है, आपका account जब open हो जाएगा, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको simply google में जाना है, अलाईष ब्लूड डाउनलोड टाइप करना है, गूगल में, और यहाँ पर आपको click करना है, यह first one आ लिंक पे, यहा पर आप नीचे down arrow press करोगे तो ये देखो आपको nest trader software दिखता है nest ये nest trader टर्मल है जो मैं भी use कर रहा था अगर आपका laptop 32 bit है तो आपको 32 bit वाला डाउलोड करना अगर आपका laptop 64 bit है तो आपको 64 bit वाला software डाउलोड करना तो आपको ये वीडियो बहुत काम आएगा अगर आप multiple orders प्लेस करते हो एक साथ multiple strike prices में trade करते हो या multiple stocks में एक साथ trading करते हो तो आपको ये वीडियो बहुत काम आएगा ये basket order and simultaneous order ये दोनों option आपको बहुत काम आएगा अगर आप multiple order प्लेस करते हो एक साथ आज के लिए वीडियो में इतना ही thanks a lot for watching the video see you in the next video